हाय फ्रेंड्स, मैं दीपक साहू माई SUCCESS TEAM से आज आपके लिए लेके आया हूँ क्वालकॉम और UFS और मीडियाटेक के EMMC और UFS चिप के हर एक पिन की जो इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट पिन है, उसकी वर्किंग और उसका काम क्या है और कौन-कौन से वोल्टेज उसके लिए रिक्वायरमेंट है। जैसे कभी भी हमारा हैंडसेट अगर DIRECT EDL में जाता है, DIRECT EDL में जाता है तो हम क्या-क्या चेक करेंगे वो भी क्लियर होगा। इसकी कौन-कौन से पिन से क्या-क्या काम वर्क कर रहा है वो भी क्लियर होगा। मैं ये तो एक ही वीडियो में कंप्लीट नहीं होगा, इसको मैं लेसन वाइज लेके चलूँगा। तो लेसन कैसे कि इसको आ, पहले तो मैं आपको EMMC 221, BGA 221 के बारे में बता रहा हूँ। इसके बाद मैं UFS का बताऊँगा। उसके बाद में मीडियाटेक का डिफरेंट है, चेंज है थोड़ा, और दो सौ चौवन अलग है, 221 अलग है, एक सौ तिरपन अलग है। कुछ कुछ चेंजेस है जिसको मैं इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कराऊंगा। और इसमें जितना भी हो सके मेरे से मैं समझाने की कोशिश किया हूँ इस वीडियो के अंदर में कर रहा हूँ, तो प्लीज़ कोई गलती भी होता है उसको स्किप कीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर मैं जितना हो सके उतना मैं ओपन करने की कोशिश कर रहा हूँ। और हो सके तो ये RAM के संबंध में भी रहेगा, लेकिन RAM के वीडियो अभी तक तो कोई डाला नहीं है डालने के लिए। लेकिन इसमें मैं आपको कुछ पिन, जो जितने पिन होते हैं जिसमें हमारा एरर आता है, इन्फो लेते हैं तो इन्फो में एरर आता है, वो सब इस वीडियो में क्लियर होगा। ठीक है, तो चलिए बोर्ड में चलते हैं। यहाँ पर अभी मैं क्वालकॉम BGA 221 का EMMC लिया हूँ। इसके अंदर में सबसे पहले मैं वोल्टेज की वेरीफाई करूँगा। तो सबसे पहले मैं लिया पावर आईसी EMMC, इसी के अंदर में RAM रोम दोनों हैं, और ये हमारा एक CPU। ठीक है जी। तो सबसे पहले यहाँ से मैं इसकी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट पूरा कर देता हूँ कि कभी भी आपके पास में यदि 9008 का पोर्ट डायरेक्ट बन रहा है, मैं ये क्वालकॉम का है इसलिए 9008 का शब्द प्रयोग कर रहा हूँ, तो यदि आपका डायरेक्ट पोर्ट बनता है तो हम कौन से स्टेप से चेक करेंगे और किस किस वोल्टेज को चेक करेंगे और कौन कौन से वोल्टेज किस इसके लिए कितना इम्पोर्टेंट है। ठीक है, वो एक एक करके मैं क्लियर कराता हूँ। सबसे पहले मैं लिया V R E G L five one point eight की वोल्टेज। ये जो ड्रॉ किया गया है, जो एनिमेशन है इसमें, ये अभी जो बी जी ए दो सौ इक्कीस का जो बता रहा हूँ, ये दो Redmi Note four X Mindo, इसकी डायग्राम के अनुसार से इसको मैं बनाया हूँ, ठीक है जी। तो सबसे पहले मैं पावर आईसी से एक एलडीओ के माध्यम से आउटपुट हुआ वोल्टेज। देखिए हर एक आईसी का सीक्वेंस होता है, चाहे वो सीपीयू हो, चाहे EMMC हो, चाहे RAM हो, चाहे पावर हो, चाहे चार्जिंग हो, तो वो क्या है सीक्वेंस, पावर सीक्वेंस के दौरान जो वोल्टेज बनते हैं, जिस स्टेप से बनते हैं, वो स्टेप कौन से स्टेप में ये वोल्टेज बन रहा है, उसके बाद में हम यहाँ से आगे निकल रहे हैं, उस चीज़ की जानकारी थोड़ा बहुत आपको होना चाहिए। और ये वीडियो जो देख देख रहे हैं और देखेंगे, वो क्या है कि इसमें हल्का सा आपको डायग्राम का अगर नॉलेज नहीं है तो ये लाइन फिर समझने में दिक्कत होगा आप लोगों को। तो ये मैं खुद डायग्राम के माध्यम से बनाया हूँ, कोई अलग से नहीं कि मेरे पास में हार्ड जादू है, मैं भी डायग्राम रीड करके ही बना रहा हूँ। तो बस इसमें समझाने की कोशिश किया हूँ। तो सबसे पहले मैं V R E G L five one point eight का वोल्टेज लिया जो EMMC के साइड में गया। देखिए ये RAM है, ये रोम है। रोम के साइड में सबसे पहला मेरा V R E G L five one point eight, वहाँ पर आईसी के अंदर में इसका नाम वी सी सी क्यू के नाम से रहेगा आपका, ठीक है, वी सी सी क्यू के नाम से। उसको मैं यहाँ से इसको दे दिया वोल्टेज 1.8 का। जैसे वोल्टेज दिया उसके बाद सेकंड यहीं से एक वोल्टेज निकल करके हमारे RAM के लिए आएंगे, ठीक है, RAM के लिए जो वी डी डी वन के नाम से रहेगा। तो हम कभी भी टेस्टिंग करेंगे तो ये दोनों सिरे को एक, आप मान लीजिए यहाँ पर चेक कर लिए, यहाँ पर चेक करने के बाद आप यहाँ नहीं चेक किए और यहाँ से लाइन अगर ब्रेक है तो उस कंडीशन में आपके भी सेट में एरर ही आएगा, जो नाइन डबल जीरो एट के पोर्ट बनाएगा, कई अलग अलग प्रकार के प्रॉब्लम जो देते हैं इन्फॉर्मेशन में आपके। अगर यहाँ से कट गया तो यहाँ से कटा तो ये वाला सप्लाई नहीं मिलेगा। और ये सप्लाई किस लिए जा रहा है, कोर पावर सप्लाई, जो हमारे RAM की कोर है उसके लिए ये सप्लाई जा रहा है 1.8 का। एक तो 1.8 निकल के एक रोम में चला गया, एक गया RAM के अंदर में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट <coughs> यहाँ भी मैंने वोल्टेज सप्लाई दे दिया। उसके बाद नेक्स्ट इस पावर आईसी से एक 2.9 की वोल्टेज चाहिए जो हमारे EMMC के लिए चाहिए। हमारे EMMC के लिए दो वोल्टेज की ज़रूरत है, ठीक है, एक तो 2.9 वोल्ट और एक चाहिए 1.8 वोल्ट, ठीक है। मैं इस रोम की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हमने वी आर ई जी एल, ये दोनों एल डी ओ अलग अलग रहेंगे हर एक पावर आईसी के अंदर में। एल डी ओ एक तो रहेगा हमारा एल फाइव वन पॉइंट एट यहाँ से निकल चला गया, एक जाएगा अलग एल डी ओ से, ठीक है, उसको भी मैंने दे दिया यहाँ पर वोल्टेज। अब फिर से नेक्स्ट यहाँ पर V R E G S three S three मतलब वन पॉइंट टू की वोल्टेज। अब हमको वन पॉइंट टू की भी वोल्टेज चाहिए RAM के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर रोम जो RAM की वी डी डी वन है हमारा वन पॉइंट एट और वी डी डी टू है हमारा कोर पावर सप्लाई के लिए जो वन पॉइंट टू के वोल्टेज। तो वन पॉइंट एट तो हम यहाँ से V R E G L C मिल गया और वन पॉइंट टू फिर एक एस एम पी एस जो हमारी बक सेक्शन है, बक सर्किट से एक वोल्टेज आएगा वन पॉइंट टू का और वो वोल्टेज आएगा हमारे सीधे RAM में। वो भी किस काम के लिए आएगा, कोर सप्लाई के लिए, कोर पावर सप्लाई के लिए जो RAM में आएगा, आपके EMMC में नहीं जाएगा। जैसे कि जिस सेट के अंदर में आपकी RAM अलग है, रोम अलग है, दो अलग अलग हैं, उसके अनुसार तो RAM के लिए हमको चाहिए वन पॉइंट टू की वोल्टेज और वन पॉइंट एट जो कोर पावर सप्लाई के लिए चाहिए, जिस जो हमारे RAM के लिए चाहिए, ठीक है जी। तो RAM के लिए हमको तो ये दो वोल्टेज हम यहाँ से मैंने इसको वन पॉइंट टू के भी वोल्टेज दे दिए। उसके बाद उसके बाद मैं नेक्स्ट लेता हूँ। नेक्स्ट हमको वन पॉइंट टू की एक और वोल्टेज चाहिए जो RAM को ही चाहिए। वहाँ से डिवाइड होकर वही लाइन में से एक और वोल्टेज आएगा जिसको बोला जाएगा वी डी डी क्यू। और वी डी डी क्यू किस काम के लिए रहेगा, आईओ पावर सप्लाई, ठीक है। आईओ पावर सप्लाई के लिए हमको चाहिए। एक तो हो गया हमारा वी डी डी टू के लिए, एक हो गया V D D Q. V D D Q मतलब आईओ पावर सप्लाई, ठीक है। और ये हमारा वी डी डी टू हो गया कोर पावर सप्लाई और वी डी डी क्यू हो गया आईओ पावर सप्लाई के लिए, जो हमारी RAM के लिए। ये जो लाइन दिया हूँ ऊपर का हमारा रोम है, नीचे हमारा RAM है, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। तो हमको एक तो वन पॉइंट एक एक EMMC में गया, एक गया RAM में, और वन पॉइंट टू का दो पॉइंट हमारे अभी RAM में ही गए हैं, ठीक है। उसके बाद में इसको भी मैं वोल्टेज सब जनरेट करवा दिया। उसके बाद नेक्स्ट हमारा चलता है तीसरा। तीसरा फिर से हमको 1.2 की वोल्टेज चाहिए जो हमको RAM को ही चाहिए, जिसका नाम है वी डी डी सी ए, ठीक है। वी डी डी सी ए के लिए, सी ए के लिए हमारा एक पावर सप्लाई चाहिए, तो उसके लिए भी हमने 1.2 का दे दिया, ठीक है। तो अब के कंडीशन में हमारे पास में तीन जगह अलग अलग आ गए। एक तो आ गया वी डी डी टू, एक आ गया वी डी डी सी ए, एक आ गया वी डी डी क्यू। और वी डी डी सी ए क्या चीज़ है वो मैं आगे क्लियर कराऊंगा RAM के अंदर में, ठीक है जी। अब हमको RAM को हमको तो ये तीन वोल्टेज मिल गए और तीन चार वोल्टेज मिल गए, एक 1.2 और तीन जगह हमारा तीन जगह 1.2 मिल गया और एक जगह हमारा 1.8 मिल गया। और EMMC को हमको मिल गया वी सी सी और वी सी सी क्यू, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट <coughs> उसको भी मैंने वोल्टेज दे दिया। उसके बाद नेक्स्ट मैं लेता हूँ V R E F L P D D R.
ठीक है। जो ये वोल्टेज की लाइन होती है 0.60 की, जो RAM की रेफरेंस वोल्टेज के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर हमारे पावर आईसी से निकल करके आएंगे L P D D R zero point sixty, मतलब हाफ वोल्टेज से ज़्यादा 0.60 वोल्टेज आएंगे, जो हमारे RAM के ही भाग में आएंगे। RAM के पहले चार वोल्टेज कंप्लीट हो गए हैं, ये हमारा पांचवा है, ठीक है। एक तो हमारा पांचवा, अब यहाँ पर क्या लिखा है V R E F D Q. उसके बाद फिर से मैं नेक्स्ट दे रहा हूँ, फिर से नेक्स्ट यहाँ पर एक वोल्टेज जाने के बाद में फिर से मैं नेक्स्ट दिया तो यहाँ पर हमारा V R E F F E F C A, ठीक है। यहाँ पर दो वोल्टेज हैं और दोनों वोल्टेज को हम रेफरेंस के तौर पर इसी लाइन में से हम इसको रेफरेंस मानते हैं। ये रेफरेंस वोल्टेज है हमारा। तो पावर आईसी से जो निकल के आया है दो जगह यहाँ पर, ठीक, सी ए और डी क्यू, तो यहाँ पर हमारे दो वोल्टेज जो आ रहे हैं वो हमारी रेफरेंस वोल्टेज है। जो वोल्टेज रहेगा हमारा 0.60, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यही लाइन में से, यही लाइन में से एक लाइन हमारे सीपीयू में भी जाएगा, वहाँ पर लिखा रहेगा V R E F E B I C A, ठीक है। तो हमारे 0.60 के दो जगह तो यहाँ पर आ गया RAM में और एक जगह हमारा गया सीपीयू के अंदर में। ये मेजरमेंट आपको हर एक सेट के अंदर में करना पड़ेगा यदि नाइन डबल जीरो एट का पोर्ट बनाता है तब के कंडीशन में। चलो भाई EMMC आपका EMMC डिटेक्शन में नहीं है तब के कंडीशन में पोर्ट बना रहा है वो चीज़ अलग है। कभी भी हैंडसेट के अंदर में यदि नाइन डबल जीरो एट DIRECT बना रहा है, मतलब DIRECT PORT बना रहा है, उस कंडीशन में रीज़न क्या क्या निकल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है हर बार EMMC का निकलेगा। तो होगा क्या, एक तो कंडीशन EMMC और RAM, EMMC और RAM और सीपीयू, इनकी कोई भी लाइन इसके अंदर में से कोई भी डिस्कनेक्ट हुआ उस कंडीशन में हमारा पोर्ट DIRECT बनाता है। ज़्यादातर EMMC जो रोम की लाइन होती है सीपीयू की, उसी की वजह से हमारा DIRECT PORT बनाता है। और RAM के लाइन की वजह से ज़्यादातर पोर्ट DIRECT नहीं बनाता, कुछ लाइन की वजह से, ये तो ज़्यादातर EMMC रोम के वजह से ही हमारे DIRECT PORT बनते हैं। तो DIRECT PORT बन रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि हमारे यहीं से यहाँ का लाइन ही ब्रेक है, ठीक है जी, यहाँ से यहाँ तक के लाइन ब्रेक हैं ऐसा नहीं, इसमें से कोई वोल्टेज यदि मिसिंग हो गया तब की कंडीशन में भी आपके DIRECT PORT बनाएगा। तो उस कंडीशन में क्या करना है आपको, इसकी ये सारे वोल्टेज की वेरीफाई करना है, क्या सारे वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। ये डिफ़ॉल्ट ऑन है, कभी भी हम यूएसबी लगाएंगे, यूएसबी विदाउट बैटरी यूएसबी लगाएंगे तो ये सारे वोल्टेज जनरेट हो जाएंगे, ठीक है जी। ये वोल्टेज हम जैसे ही यूएसबी लगाएंगे, ये सारे वोल्टेज आप चेक कर सकते हो कि यहाँ पर वोल्टेज बन रहा है कि नहीं बन रहा है। यदि वाटर डैमेज और कुछ हुआ है उसकी वजह से यदि इसके अंदर में ये वोल्टेज यहाँ आ रहा है और इसके पिन में नहीं जा रहा है, वो अलग चीज़ है, जब हम आईसी उठाएंगे तब क्लियर होगा। लेकिन यदि आईसी लगा है उसी कंडीशन में हमको वेरीफाई करना है कि हमारा पोर्ट DIRECT क्यों बन रहा है, तो इस सप्लाई में से कोई भी एक भी मिसिंग होता है तो आपका DIRECT PORT बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं।
उसके बाद <coughs> इसको सीपीयू को भी वोल्टेज दे दिया। उसके बाद मैं फिर से एक V R E G L five one point eight में से एक लाइन निकाल करके मैं लेके जाऊंगा और एक टेन किलो ओम्स का एक रजिस्टर हमारे सी एम डी लाइन के लिए, ठीक है। तो हमारे सी एम डी जो लाइन होते हैं उसमें हमको एक टेन किलो ओम्स का एक रजिस्टर देखने के लिए मिलता है, जिसको यहाँ से पुल अप करा के इसको वन पॉइंट एट दिया गया है। और यहाँ पर सी एम डी की लाइन एक सी पी यू और एक, EMMC, CPU और EMMC के बीच में एक लाइन बना है, उसी लाइन को पुल अप कराने के लिए यहाँ पर टेन किलो ओम्स का एक रजिस्टर लगा के वहाँ पर वन पॉइंट एट का वोल्टेज दिया गया है, ठीक है। तो उसको हमने वोल्टेज दे दिया यहाँ से, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हम लेते हैं क्लॉक की लाइन, जो सी एल के की लाइन, जहाँ पर हमारा ये, कभी भी हम लोग जम्फर वम्फर करते हैं तो ये हमारा क्लॉक, ये सी एल के की ये रजिस्टर सत्ताईस ओम्स का रहता है। सत्ताईस ओम्स का कभी भी अगर ये मिसिंग हो जाता है या तो पॉइंट उससे नीचे से टच में नहीं रहा, उस कंडीशन में भी हमारे सेट के अंदर में नाइन डबल जीरो एट का पोर्ट ही बनाएगा, ठीक है। तो जितने भी इम्पोर्टेंट रिक्वायरमेंट वाली वोल्टेज हैं वो सारे चीज़ को मैं इसके अंदर में ओपन करते करते जा रहा हूँ एक एक करके, ठीक है जी। तो ये रजिस्टर हमारे लिए ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर टेन किलो ओम्स की जगह में आपको टेन किलो ओम्स ही लगाना पड़ेगा और सत्ताईस ओम्स की जगह में आप हम शॉर्ट भी करते हैं तो चल जाता है, वहाँ पर हम शॉर्टिंग करके उस लाइन को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर से नेक्स्ट हमारी डेटा की लाइन अब यहाँ पर आती है आप लोगों के लिए। डेटा की लाइन देखिए, हमारा data zero, data one, data two, three, four, five, six, seven, ये एट बीट का डेटा है, आठ लाइन में डेटा है हमारा, ठीक है। तो ये डेटा की लाइन देखिए, हम कभी भी जम्फर करते हैं तो कहाँ से कहाँ करते हैं, एक तो हम डेटा जीरो में देते हैं या ये टीपी, उसका टीपी रहे टीपी में देते हैं, और हम जम्फर करते हैं ये रजिस्टर के यहाँ पर, ठीक है जी, यहाँ पर डायरेक्ट एक वो लगाते हैं जम्फर, और एक हम यहाँ लगाते हैं, और एक लगाते हैं V C C Q, V C C में, और एक लगाते हैं वी सी सी क्यू के अंदर में, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार एक पाँच और एक रहेगा हमारा ग्राउंड, तो छः हमारे पॉइंट हो गए। तो इतना में हमारी जो I S P की रिक्वायरमेंट होती है वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर डेटा के लिए मैं कुछ चीज़ बताना चाहता हूँ। हम लोग डेटा जैसे कि मान लीजिए यू फाइव को ओपन कर बता रहा हूँ, एक मिनट। <coughs> ये देखिए यू फाइव के अंदर में आप लोग जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर ये तो हमारा वी सी सी हो गया, जहाँ से हमने one point two point nine दिए हैं, और ये हमारा हो गया वन पॉइंट एट की। और ये जो क्लॉक है ये हमारी सी एल के की लाइन के लिए है, ठीक है। और ये हमारा क्या चीज़ है, जहाँ पर हम लोग बीट चेंज बीट चेंज करते हैं, वन बीट में चलाना है, फोर बीट में चलाना है कि एट बीट में चलाना है। ये वही चीज़ है जो डेटा की लाइन है। आप लोगों को जो उसमें बताया हूँ कि यहाँ पर हम लोग वन बीट सेट करते हैं या फोर बीट एट सेट करते हैं या तो एट बीट सेट करते हैं। तो ये क्या है, ये क्लॉक है। तो हमेशा डेटा की लाइन में अगर आप लोग जानते होंगे तो इसके बारे में समझ जाएंगे। कभी भी अगर हमारी ये क्लॉक की लाइन है, ठीक है जी, और हमारी ये हमारी डेटा की लाइन है, देखिए ये मैं लिख देता हूँ सी एल के और ये मैं लिख देता हूँ डाटा, ठीक है। तो देखिए हमेशा जो डेटा होता है, data zero one zero zero one binary data के अनुसार से डेटा जाता है। तो जब भी हमारा क्लॉक क्लॉक जब भी हाई में जाता है तब हमारा डेटा ट्रांसफ़र होता है, इतना याद रखना। जैसे ही हमारा यहाँ से क्लॉक हाई में गया, ये हमारा वन है, ये हमारा जीरो है, ऐसे समझ के लो वन जीरो वन जीरो। तो जब जब क्लॉक हाई गया तब तब हमारा डेटा भी हाई गया है, देख लीजिए, ठीक है, बनाया उसके अनुसार से। तो हम इस क्लॉक जितनी स्पीड में दौड़ाएंगे उतनी बार हाई जाएगा, ठीक है। हम जितनी क्लॉक को यहाँ पर क्लॉक हम दे दिए, मान लीजिए यहाँ पर चौबीस सेट करते हैं, बावन मेगाहर्ट्ज़ का रहता है, चौबीस मेगाहर्ट्ज़ का रहता है, बारह सोलह, वो उतनी मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड में इस डेटा को सेंड कराएगा, ठीक है। इसको एक ये फाइव को इसलिए निकाला हूँ कि आपको एक एग्जांपल समझ आएगा कि आपने यहाँ पर जो सेटिंग करते हैं वो है क्या चीज़। तो हम यहाँ पर क्लॉक की स्पीड हमेशा, क्लॉक कभी भी डेटा के साथ में हमेशा क्लॉक होती है। क्लॉक का काम क्या है, क्लॉक जितनी बार हाई जाएगा उतनी बार डेटा जाता है, ठीक है। तो जितनी पर से मान लीजिए एक मिनट के अंदर में पांच बार क्लॉक हाई हुआ और पांच बार डाउन हुआ, ठीक है, तो पांच बार ही डेटा सेंड होगा। अगर उसी को मैंने चालीस बार कर दिया तो वो चालीस बार डेटा सेंड कर सकता है। यहाँ पर अगर हम लोग कई सारे में प्रोग्रामिंग करते हैं तो देखे होंगे कि यहाँ पर हम जो क्लॉक की रेंज है उसको मान लीजिए कम करते हैं, क्लॉक की रेंज अगर कम कर दिया जाए तो यहाँ पर स्पीड डाउन हो जाती है, ठीक है। तो डेटा की जो ट्रांसफ़र है यहाँ से, तो ये क्लॉक के अनुसार से डेटा सेंड होगी कि जितना क्लॉक स्पीड देंगे उसके अनुसार से हमारी ये डेटा शेयर होती है कि हम रीड कर रहे हैं कि राइट कर रहे हैं, उसके अनुसार से यहाँ पर डेटा हमारा सेंड होगा, ठीक है। अब दूसरा आता है बीट वाली बात, तो one bit, four bit, eight bit, ये क्या चीज़ है। चलो हमने बावन मेगाहर्ट्ज का बावन मेगाहर्ट्ज का स्पीड यहाँ पर दे दिया क्लॉक में। अब हम यहाँ पर रख दिए वन बीट। तो वन बीट का मतलब क्या चीज़ है कि जो डेटा की लाइन है, जो मेन के अंदर में फिर से जा रहा हूँ मैं आपको, यहाँ पर जो डेटा की लाइन है याद रखना कभी भी, अगर इसके अंदर में मैं कितना चीज़ बताया हूँ, एक वन बीट, एक फोर बीट, एक एट बीट, यही सेट है ये फाइव के अंदर में। तो यदि हमारा ये ऑटो पिन कनेक्ट है, यदि हम एडाप्टर के अंदर में डालते हैं तो ऑटो पिन कनेक्ट रहता है। अगर एक मिसिंग हो गया कोई इसमें से तो तुरंत चला जाता है वो फोर बीट के अंदर में, ठीक है जी। और यदि अगर यहाँ पर एट बीट है, ऑटो अगर कनेक्ट है तो हमारा चलेगा आठ बीट के अंदर में। अगर हम यहाँ पर सात बीट हो गया, यानी कि सात लाइन कनेक्ट हुए, तो डायरेक्ट वो किस में चलाएगा, फोर में चलाएगा। अगर फोर में से अगर तीन बचा है, तीन ही कनेक्ट है, तो उस कंडीशन में वो चलाएगा वन बीट के अंदर में, ठीक है। तो ये डेटा लेने देने के लिए ये आठ लाइन बने हुए हैं। तो यहाँ पर जो ये फाइव के अंदर में जो हम सेट करते हैं वो यही चीज़ है कि यहाँ पर हमको वर्ड वन बीट में यदि चाहिए तो डेटा जीरो चाहिए, फोर बीट में चाहिए तो हमको चार पिन कनेक्ट होने चाहिए, ठीक है, और एट बीट चाहिए तो।